नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, हर्निया आंत का उतरना होने के कारण लक्षण और इससे निजात पाने के सबसे आसान घरेलू उपाय हम आज आप सभी को बता रहे हैं। आंत का अपने स्थान से हट जाना ही आंत का उतरना कहलाता है। यह कभी अंडकोश में उतर जाती है तो कभी पेड़ू या नाभि के नीचे खिसक जाती है। यह स्थान के हिसाब से कई तरह की होती है, जैसे स्ट्रेगुलेटेड, अम्बेलिकन इत्यादि। जब आंत अपने स्थान से अलग होती है तो रोगी को काफ़ी दर्द एवं कष्ट का अनुभव होता है। इसे छोटी आंत का बाहर निकलना भी कहा जाता है। खास तौर पर यह पुरुषों में वक्षण नलिका से बाहर निकलकर अंडकोश में आ जाती है। स्त्रियों में यह वक्षण तंतु लिंगामेंट के नीचे एक सूजन के रूप में रहती है। इस सूजन की एक खास विशेषता है कि नीचे से दबाने से यह गायब हो जाती है और छोड़ने पर वापस आ जाती है। इस बीमारी में कम से कम खाना चाहिए, इससे कब्ज नहीं बनता है। इस बात का खास ध्यान रखें कि मल त्याग करते समय जोर न लगे, क्योंकि इससे आंत और ज़्यादा खिसक सकती है। आंत उतरने का यानी कि हर्निया का कारण कब्ज, झटका, तेज खांसी, गिरना, चोट लगना, दबाव पड़ना, मल त्यागते समय जोर लगाने से या पेट की दीवार कमज़ोर हो जाने से आंत कहीं न कहीं से बाहर आ जाती है और इन्हीं कारणों से वायु जब अंडकोश में जाकर उसकी शिराओं नसों को रोककर अंडों और चमड़े को बढ़ा देती है, जिसके कारण अंडकोशों का आकार बढ़ जाता है। वात, पित्त, कफ, रक्त, मेद और आंत, इनके भेद से यह सात तरह का होता है। आंत उतरने के लक्षण। वातज रोगों में अंडकोश मशक की तरह रूखे और सामान्य कारण से ही दुखने वाले होते हैं। पित्तज में अंडकोश पके हुए गुलर के फल की तरह लाल, जलन और गर्मी से भरे हुए होते हैं। कफज में अंडकोश ठंडे, भारी, चिकने, कठोर, थोड़े दर्द वाले और खुजली से भरे हुए होते हैं। रक्तज में अंडकोश काले फोड़ों से भरे और पित्त वृद्धि के लक्षणों वाले होते हैं। मेदज के अंडकोश नीले, गोल, पके, ताड़फल जैसे सिर्फ छूने में नर्म और कफ वृद्धि के लक्षणों से भरे होते हैं। मूत्रज के अंडकोश बड़े होने पर पानी भरे मशक की तरह शब्द करने वाले, छूने में नरम, इधर उधर हिलते रहने वाले और दर्द से भरे होते हैं। अंतर्वृद्धि में अंडकोश अपने स्थान से नीचे की ओर आ पहुंच जाती है, फिर संकुचित होकर वहां पर गांठ जैसी सूजन पैदा होती है। आंत उतरने यानी कि हर्निया में भोजन तथा परहेज, क्या खाएं क्या ना खाएं। दिन के समय पुराने बढ़िया चावल, चना, मसूर, मूंग और अरहर की दाल, परवल, बैंगन, गाजर, सहजन, अदरक। इसके अलावा रात में रोटी या पूड़ी, तरकारियाँ तथा गर्म करके ठंडा किया हुआ थोड़ा सा दूध पीना फायदेमंद होता है। लहसुन, शहद, लाल चावल, गाय का मूत्र, गाजर, जमीकंद, मट्ठा, पुरानी शराब, गर्म पानी से नहाना और हमेशा लंगोट बांधे रहने से लाभ मिलता है, ये ध्यान रखें।
उड़द, दही, पिट्ठी के पदार्थ, पोई का साग, नए चावल, पका हुआ केला, ज़्यादा मीठा भोजन, समुद्र देश के स्वभाव विरुद्ध अन्नादि, हाथी घोड़े की सवारी, ठंडे पानी से नहाना, धूप में घूमना, मल और पेशाब को रोकना, पेट दर्द में खाना और दिन में सोना नहीं चाहिए, ये ध्यान रखें। आंत उतरने यानी कि हर्निया के लिए घरेलू उपाय अब जान लीजिए। रोहिणी रोहिणी की छाल का काढ़ा 28 मिलीलीटर रोज तीन बार खाने से आंतों की शिथिलता धीरे धीरे दूर हो जाती है। इंद्रायण इंद्रायण के फलों का चूर्ण लगभग एक ग्राम का चौथा भाग या जड़ का पाउडर एक से तीन ग्राम सुबह शाम खाने से फायदा होता है। अनुपात में सौंठ का चूर्ण और गुड़ का प्रयोग करते हैं या इंद्रायणी की जड़ का चूर्ण चार ग्राम की मात्रा में 125 मिलीलीटर दूध में पीसकर छान लें तथा 10 मिलीलीटर अरंडी का तेल मिलाकर रोज पिएं। इससे अंड वृद्धि रोग कुछ ही दिनों में दूर हो जाता है। या इंद्रायण की जड़ और उसके फूल के नीचे की कली को तेल में पीसकर गाय के दूध के साथ खाने से भी आंत्र वृद्धि में लाभ होता है। मोखा फल मोखा फल कमर में बांधने से आंत उतरने की शिकायत मिट जाती है। इसका दूसरा नाम एक सिरा रखा गया है। आदिवासी लोग बच्चों के अंडकोश बढ़ने पर इसके फल को कमर में भरोसे के साथ बांधते हैं, जिससे लाभ भी होता है। भिंडी, बुधवार को भिंडी की जड़ कमर में बांधें, हर्निया रोग ठीक हो जाएगा। लाल चंदन लाल चंदन, मुलहठी, खस, कमल और नील कमल, इन्हें दूध में पीस कर लेप करने से पित्तज आंत्र वृद्धि, सूजन, जलन और दर्द दूर हो जाता है। देवदारू देवदारू के काढ़े को गाय के मूत्र में मिलाकर पीने से कफज का अंडवृद्धि रोग दूर होता है। सफ़ेद खांड सफ़ेद खांड और शहद मिलाकर के दस्तावर औषधि लेने से रक्तज अंडवृद्धि दूर होती है। वच वच और सरसों को पानी में पीसकर लेप करने से सभी प्रकार के अंडवृद्धि रोग कुछ ही दिनों में दूर हो जाते हैं। इसके अलावा एरंड, एक कप दूध में दो चम्मच एरंड का तेल डालकर एक महीने तक पीने से अंतर्वृद्धि ठीक हो जाती है या खरेटी के मिश्रण के साथ अरंडी का तेल गर्म करके पीने से अध्यमान दर्द, अंतर्वृद्धि एवं गुल्म खत्म होती है या इंद्रायण की जड़ का पाउडर अरंडी के तेल या दूध में मिला करके पीने से आंत्रवृद्धि खत्म हो जाएगी या लगभग 250 मिलीलीटर गर्म दूध में 20 मिलीलीटर अरंडी का तेल मिला करके एक महीने तक पिएं, इससे वातज अंतर्वृद्धि ठीक हो जाती है या अरंडी के तेल को दूध में मिला करके पीने से मलावरोध खत्म होता है या दो चम्मच अरंड का तेल और बच का काढ़ा बनाकर उसमें दो चम्मच अरंड का तेल मिलाकर खाने से भी लाभ होता है। गुगुल गुगुल एलुआ कुंदरू, गोंद, लोध, फिटकिरी और बैरोजा को पानी में पीसकर लेप करने से आंत्रवृद्धि खत्म होती है। कॉफ़ी, बार बार कॉफ़ी पीने से और हार्निया वाले स्थान को कॉफ़ी से धोने से हार्निया के गुब्बारे की वायु निकलकर फुलाव ठीक हो जाता है। मारू बैंगन, मारू बैंगन को भूभल में भूनकर बीच से चीरकर फोतों यानी कि अंडकोशों पर बांधने से आंत्रवृद्धि एवं दर्द दोनों बंद होते हैं। बच्चों की अंडवृद्धि के लिए यह उत्तम होता है। छोटी हरड़, छोटी हरड़ को गाय के मूत्र में उबालकर फिर अरंडी के तेल में तल लें। इन हरणों का पाउडर बना करके काला नमक, अजवाइन और हींग मिला करके पाँच ग्राम मात्रा में सुबह शाम हल्के गर्म पानी के साथ खाने से या दस ग्राम पाउडर का काढ़ा बनाकर खाने से आंत्रवृद्धि की विकृति खत्म होती है। त्रिफला, इस रोग में मल के रुकने की विकृति ज़्यादा होती है, इसीलिए कब्ज को खत्म करने के लिए त्रिफला का पाउडर पाँच ग्राम रात में हल्के गर्म दूध के साथ लेना चाहिए। अजवाइन, अजवाइन का रस 20 बूंद और पुदीने का रस 20 बूंद पानी में मिला करके पीने से आंत्रवृद्धि में लाभ होता है। दूध, उबलते हुए हल्के गर्म दूध में गाय का मूत्र और शक्कर 25-25 ग्राम मिलाकर खाने से अंडकोश में उतरी हुई आंत्र अपने आप ऊपर चली जाती है। गोरखमुंडी, गोरखमुंडी के फलों को मात्रा के बराबर मूसली, शतावरी और भांगर लेकर कूट पीसकर पाउडर बनाएं। यह पाउडर तीन ग्राम पानी के साथ खाने से आंत्रवृद्धि में फायदा होता है। हरड़, हरड़ मुलेठी सौंठ एक एक ग्राम पाउडर रात को पीने के साथ खाने से लाभ होता है। मृत्यु के मुंह के पास पहुंची हुई हार्निया की अवस्था में भी लाभ होता है। ऐसे में मुलहठी, मुलहठी रात्रा बरना, अरंडी की जड़ और गोशुर को बराबर मात्रा में लेकर थोड़ा सा कूट कर काढ़ा बनाएं। इस काढ़े में अरंड का तेल डाल करके पीने से आंत्रवृद्धि में लाभ होता है। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।